Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। yes bank के ऊपर दोस्तों दो बड़ी खबरें निकल के आई है, उसके बारे में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूँगा। और आज फिर से हमें yes bank में पाँच परसेंट का अपर सर्किट फाइनली देखने को मिल चुका है। दो दिन से कंटिन्यूसली अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। येस्टरडे मैंने आपको बताया था दोस्तों कि हमें कंटिन्यूसली पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ yes bank में नजर आ सकता है। और मैंने आपको जो बताया टारगेट, वो पंद्रह रुपये तक का टारगेट भी दिया था कि शॉर्ट टर्म में हमें बहुत ही जल्द पंद्रह रुपये तक का टारगेट देखने को मिल सकता है yes bank में। और जिस तरह से अपर सर्किट लग रहा है, मुझे लग रहा है कि दो से तीन दिन के अंदर ही आपको yes bank पंद्रह रुपये के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ भी सकता है। मैं यहाँ पे संभावना की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और दोस्तों मैं वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले मैं आप लोगों को आज के मार्केट का अपडेट दे दूँ। तो आज ज़बरदस्त तेज़ी के साथ हमें निफ्टी और बैंक निफ्टी और सेंसेक्स ट्रेड करते हुए नजर आए। निफ्टी और सेंसेक्स की बात करो तो ऑल टाइम हाई बनाते हुए आज नजर आए। और तेज़ी के पीछे अगर हम न्यूज़ की बात करें तो कल शाम से ही हमें ग्लोबल मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही थी। और जो खबरें निकल के आ रही थी कि कोविड नाइन्टीन की कोरोना की दोस्तों वैक्सीन बन चुकी है और लग रहा है कि दिसंबर मंथ में ही दोस्तों मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। इस तरह की खबरें निकल के आई थी यूएस मार्केट से। और जैसा कि आपको पता होगा कि यूएस में भी जो बाइडन जीत चुके हैं। तो ये दो बड़ी खबरें थी जो कि पॉजिटिव खबरें थी दोनों, और इन दोनों खबरों के चलते हमें पूरे मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है। और देखा जाए तो yes bank के ऊपर जो न्यूज़ का सिलसिला बना हुआ है और जिस तरह से अपर सर्किट का भी सिलसिला बना हुआ है, मुझे लग रहा है कि यहाँ से yes bank में हमें कंटिन्यूसली तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर दोस्तों मार्केट ने कल भी साथ दिया yes bank का तो कल भी हमें yes bank में अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिल सकता है। और जिस तरह से मार्केट में तेज़ी बनी हुई है, मुझे लग रहा है कि ऊपर के लेवल से थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकता है। सौ दो सौ पॉइंट की हमें गिरावट भी देखने को मिल सकती है निफ्टी में, ठीक है दोस्तों, उसके ऊपर भी आपकी नज़र होनी चाहिए, ठीक है। और जो yes bank के ऊपर खबर निकल के आई है उसके ऊपर हम डिस्कशन कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो तेरह रुपये पचास पैसे के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली और फाइनली पाँच परसेंट का अपर सर्किट भी देखने को मिल चुका है। तो खबरों के ऊपर हम नज़र कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो खबर निकल के आई है yes bank के रिलेटेड वो आप लोगों के सामने है। और बताया जा रहा है कि जो केयर रेटिंग एजेंसी है उसने yes bank के ऊपर दोस्तों डेप्थ इंस्ट्रूमेंट्स की रेटिंग अपग्रेड की है। तो जैसा कि यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, CARE rating agency has revised its rating to provide lender Yes Bank's debt instruments. The rating agency has revised the bank's infrastructure bonds rating to CARE triple B from previous CARE B. तो जो बी की रेटिंग थी वो, वो दोस्तों अपग्रेड करके ट्रिपल बी की रेटिंग की है, जो कि अपने आप में काफ़ी बढ़िया खबर कह सकते हैं yes bank के लिए दोस्तों।
जो रेटिंग अपग्रेड की है वो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड की रेटिंग अपग्रेड की है, जो कि अपने आप में काफ़ी बढ़िया रेटिंग कह सकते हैं दोस्तों। ट्रिपल बी की रेटिंग जो कि yes bank के लिए अपने आप में काफ़ी पॉजिटिव खबर भी कह सकते हैं। तो जो रेटिंग अपग्रेड की है उससे अगर yes bank के फ़ायदे की बात करें तो yes bank को इन फ्यूचर अगर लिक्विडिटी की ज़रूरत पड़ी दोस्तों तो yes bank बॉन्ड के ज़रिए फंड रेज भी कर सकता है। अगर अच्छी रेटिंग रहेगी yes bank की दोस्तों तो yes bank को फंड रेज करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, तो इन्वेस्टर भी बॉन्ड में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो और yes bank आसानी से फंड भी रेज कर सकता है। तो इस तरह की यहाँ पे खबर निकल के आई थी जो कि अपने आप में काफ़ी ज़बरदस्त खबर कह सकते हैं yes bank के लिए। और जो दूसरी खबर निकल के आई है उसके ऊपर भी हम नज़र कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बिजनेस स्टैंडर्ड के ऊपर आया है और यहाँ पे जो खबर निकल के आई है yes bank के रिलेटेड वो अभी आप लोगों के सामने है। और बताया जा रहा है कि जो सीबीआई की ओर से इजीगो कंपनी के जो प्रमोटर और डायरेक्टर है उसने yes bank का तकरीबन नौ सौ चालीस छेतालीस करोड़ तक का लोन फ्रॉड किया था। तो सीबीआई की ओर से दोस्तों इजीगो कंपनी के प्रमोटर और डायरेक्टर के ऊपर सीबीआई अपना शिकंजा कसती हुई नज़र आ रही है। और देखा जाए तो yes bank दोस्तों अपने ओल्ड लोन को लेके काफ़ी सतर्क हमें नज़र आ रहा है। तो इस तरह की यहाँ पे खबरें देखने को मिल रही थी। तो ये दो बड़ी खबरें आ रही है दोस्तों yes bank के रिलेटेड। और दोस्तों यस्टरडे वीडियो में भी मैंने आपको बताया हुआ था कि yes bank के ऊपर दोस्तों हाई वॉल्यूम के साथ खरीदारी हुई है दोस्तों, ज़बरदस्त खरीदारी हो रही है। और डिलीवरी पिछले दो दिन की बात करो तो शुक्रवार और मंडे दो दिन में तकरीबन 10 करोड़ से भी ज़्यादा की शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई थी yes bank में दोस्तों। और उसके चलते पिछले दो दिन से अपर सर्किट भी लगता हुआ देखने को मिल मिल रहा है। और हो सकता है आपको कल भी अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट ने साथ दिया तो कल भी आपको yes bank में अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। और मैंने जो आपको टारगेट दिया है वो पंद्रह रुपये तक का मैंने आपको टारगेट बताया हुआ है। पंद्रह रुपये तक की हमें yes bank continuously upper circuit के साथ ट्रेड भी करता हुआ नज़र आ सकता है, ठीक है। संभावना की बात कर रहा हूँ, शब्दों पे ध्यान दीजिए दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको चार्ट के ऊपर लेके जाना चाहूँगा और कल के लिए किस तरह के लेवल और टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर कल yes bank में गिरावट आती है दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको दोनों पॉइंट बताने की कोशिश कर रहा हूँ, प्लस पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट। और अगर yes bank में हमें नेगेटिव साइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है तो कौन से लेवल पर रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट आ सकते हैं उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हम ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने yes bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि कल अगर yes bank में थोड़ी बहुत गिरावट भी आती है, अगर कल मार्केट साथ नहीं देता है तो हमें मोमेंटम देखने को मिलती है, तो रजिस्टेंस एंड सपोर्ट कौन से लेवल पे आ सकता है। आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो तकरीबन तेरह रुपये पचास पैसे के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। रिसेंटली सपोर्ट लेवल की बात करें तो तेरह रुपये चालीस पैसे पे आपको रिसेंटली सपोर्ट लेवल देखने को मिलेगा और उसके नीचे बारह रुपये नब्बे पैसे का।
और रेजिस्टेंस लेवल की बात करूँ तो चौदह रुपये चालीस पैसे का रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिलेगा और मुझे लग रहा है कि आपको चौदह रुपये पे भी रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है, जो कि पिछली बार भी आप देख सकते हैं चौदह रुपये तक का हाइप बना रहा था yes bank और उसके बाद हमें वहाँ से अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली और काफ़ी दिनों तक हमें कंसोलिडेटेड मोड में मोमेंटम करता हुआ yes bank नजर आया और फाइनली वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट भी देखने को मिल चुका है और अब अपर सर्किट के साथ ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है yes bank. और अगर दोस्तों कल भी अगर yes bank में अपर सर्किट लगता है तो मुझे लग रहा है चौदह रुपये चालीस पैसे के आसपास भी अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिल सकता है। और अगर हम रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो जैसा मैंने अभी आपको बताया चौदह रुपये चालीस पैसे का और उसके ऊपर पंद्रह रुपये चालीस पैसे तक के रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहे हैं। तो इन लेवल्स के ऊपर आप अपना भी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.